सुप्रभात प्यारे बच्चों, आज हम पढ़ेंगे अपनी पाठ्यपुस्तक उत्सव में से पाठ नंबर तेरह, नर हो ना निराश करो मन को। नर हो ना निराश करो मन को, इसमें जो कवि है उसका क्या नाम है?
मैथिली शरण गुप्त।
जो कवि हैं इस कविता के, वो क्या कह रहे हो? नर हो। नर हो मतलब कि नर होता है मनुष्य। हम मनुष्य हैं, हमें कभी भी अपने मन को निराश नहीं करना चाहिए। जितनी मर्जी कठिनाई आए पर अपने मन को संभाल कर रखना चाहिए। किसी भी परिस्थिति में भी हमें अपने दिल को निराश नहीं करना चाहिए। तो नर हो ना निराश करो मन को, इस कविता को हम शुरू करते हैं। नर हो ना निराश करो मन को, कुछ काम करो कुछ काम करो, जग में रहकर कुछ नाम करो, यह जन्म हुआ किस अर्थ अहो, समझो जिसमें यह व्यर्थ न हो, कुछ कुछ तो उपयुक्त करो तन को, नर हो ना निराश करो मन को। इस पैराग्राफ में आपको क्या बोला है कि हम मनुष्य हैं, हमें अपने मन को कभी भी निराश नहीं करना चाहिए। एक मनुष्य ही ऐसी जी जन्म है जो कि चौरासी लाख जूनियों के बाद हुआ है। चौरासी लाख जूनियों में बहुत सारे थे, कीड़े मकोड़े, पशु पक्षी, इतने सारे जन्मों के बाद हमारा जन्म हुआ है। तो हमें कभी भी इसको छोटा नहीं समझना चाहिए। मनुष्य ही एक ऐसी जूनी है जिसमें हम कुछ कर दिखा सकते हैं। जग में रहकर कुछ नाम करो, जग कि हम जग जग में रह रहे हैं, जिस दुनिया में रह रहे हैं, तो इसमें कुछ ना कुछ काम करना चाहिए। एक मनुष्य ही ऐसी जूनी है जिसमें हम कुछ काम कर सकते हैं, कुछ कर दिखा सकते हैं। यह जन्म हुआ किस अर्थ अहो, यह जन्म हमारा किस लिए हुआ है? कुछ काम करने के लिए, कुछ कर दिखाने के लिए, अपना नाम बनाने के लिए। समझो जिसमें यह व्यर्थ ना हो, व्यर्थ मतलब कभी भी ये क्या खराब ना हो, वेस्ट ना हो। हमें इसको अच्छे से समझना चाहिए, अपनी उद्देश्य बनाना चाहिए। हम अगर मनुष्य जूनी का जन्म हुआ है हमारा, तो इस जूनी में हमें अपना एक उद्देश्य बनाना चाहिए जिसे हम पूरा कर सके, उसको व्यर्थ ना करे, खराब ना करे। कुछ तो उपयुक्त करो तन को, नर को ना निराश करो मन। अपने दिल को, अपने तन को, शरीर को कुछ तो उपयुक्त करो, कुछ तो प्रोवाइड करो जिससे वो बिल्कुल भी खराब ना हो और मन हमारा निरा निराश ना हो। ये है संभलो कि सुयोग न जाए चला, कब व्यर्थ हुआ सुध पाए भला। क्या कह रहे हैं? अपने आप को संभालिए, जो अच्छा अवसर आ रहा है, सुयोग्य होता है अच्छा अवसर जो आपके सामने आ रहा है वो कहीं चला ना जाए। कब व्यर्थ हुआ सुध पाए भला, कि कभी वो कब व्यर्थ हो जाएगा आपको पता भी नहीं चलेगा। इसलिए अपने आप को संभालो और अपने अच्छा अवसर जो आपके सामने आ रहा है उसको व्यर्थ मत करो। समझो जग को ना नीरा सपना, पथ आप प्रशस्त करो अपना। अपने सपनों को अपने जो सपने हैं उसको पूरा जग समझो कि जो आपका सपना है वही आपकी ज़िंदगी है, उसी को अपना उद्देश्य बनाओ और उसको, उसके लिए अपने अपने पथ बनाते जाओ, अपना अपना रास्ता बनाते जाओ ताकि वो रास्ता जो आपका उद्देश्य है वो पूरा हो सके। अखिलेश्वर है अवलंबम को, ना नर हो ना निराश करो मन को। अखिलेश्वर होता है परमात्मा, परमात्मा है अविलंबम को, मतलब अविलंबम होता है सहारा, जो परमात्मा है वो आपके सहारा है। तो इस सहारे के साथ आप अपने पथ को, अपने उद्देश्य को पूरा करते जाओ, कुछ काम करो, कुछ काम करो। नर हो ना निराश करो मन को, अपने मन को निराश मत करो, कुछ काम करो। आगे पैराग्राफ है, निज गौरव का नित ज्ञान रे, हम भी कुछ हैं यह ध्यान रे, सब जाए अभी परमान रहे, मरनो मरनोत्तर गुंजन गान रहे, कुछ हो ना तजो निज साधन को, नर हो ना निराश करो मन को। इस पैराग्राफ में क्या कह रहा है कवि? इसमें कवि कह रहा है जो मनुष्य जीवन है, मनुष्य जीवन के बारे में बोल रहे हैं कि सब कुछ चला जाए लेकिन जो हमारा मान अभिमान है वो कभी ना जाए, जो हमारा गौरव है वो मान सम्मान है उसके बारे में हम हमेशा याद रखें। अपने गौरव को बढ़ाने के लिए हमारे हमारे जो मस्तिष्क में ज्ञान रहे और हम भी कुछ हैं ये ध्यान रहे। हम भी कुछ हैं मतलब जो कि हम अपनी जीवनी को सफल बनाने के लिए कुछ हैं, कुछ हमारा जो सपना है वो पूरा कर सके, ठीक है। सब आए सब जाए अभी, मतलब सब कुछ चाहे चला जाए, धन दौलत हमारे जीवन से चला जाए, पर जो हमारा मान है वो हमारे साथ ही रहे। धन जाए पर मान रहे। आगे है मरणोत्तर गुंजन ज्ञान रहे, जो हमारे मरने के बाद भी, मरणोत्तर है आफ्टर डेथ, हमारे मरने के बाद भी लोग हमें अच्छी तरह से गान करें, मतलब हमारे बारे में अच्छी तरह से बोले कि वो मरने के बाद भी हमें अच्छे रूप में याद करें, ना कि बुरे रूप में। कुछ हो ना तजो निज साधन को, जो कुछ भी साधन हमें मिलता है हमारे उद्देश्य को प्राप्त करने के लिए उसको हम साधन को प्राप्त करें और ना मन को निराश ना करें, चाहे वो अच्छा साधन है चाहे वो बुरा साधन है, मतलब कि कुछ अच्छा मिले या बुरा मिले उसको हमें संभाल कर रखना चाहिए, ना कि अपने मन को निराश करना चाहिए। आगे पैराग्राफ है, प्रभु ने तुमको करदान दिए, सब वंचित वस्तु विदान किए, तुम प्राप्त करो उनको न अहो, फिर है ये किसका दोष कहो, समझो न अल्लभ किसी धन को, नर हो न निराश करो मन को। इस पैराग्राफ में प्रभु ने मनुष्य के बारे में बताया है। भगवान ने मनुष्य के बारे में क्या बताया कि प्रभु ने हमें दो दो हाथ, दो पैर दिए हैं, वो हमारे जो साधन दिए हैं उनको प्राप्त करने के लिए दिए हैं। जो हमें हाथ पैर भगवान ने दिए हैं वो हमें दान किया है। और जो कुछ भी हम अपनी वस्तु विधान को, डिज़ायर, हमारी जो इच्छा है उनको पूरा करने के लिए हम उन हाथ पैरों का यूज़ करके प्राप्त कर सकते हैं। प्रभु ने हमें हाथ पैर दिए हैं, हमें दान दिए हैं, तो हम उन हाथ पैरों हाथ पैर का यूज़ करके कुछ भी प्राप्त कर सकते हैं अगर हम चाहें तो। तुम प्राप्त करो उनको ना हो, फिर है ये किसका दोष करो। अगर तुम उसको प्राप्त ना कर सको, भगवान के हाथ पैर देने के बाद भी अगर तुम कुछ कर ना सको, उसको प्राप्त ना कर सको अपनी उद्देश्य को, तो किसका दोष है ये। समझो ना अल्लभ किसी धन को, नर हो ना निराश करो धन को, मन को। क्या कह रहे हैं, किसी भी अगर आपको धन प्राप्त करना है और आप उसको प्राप्त नहीं कर सकते तो आप उसका दोष किसी को नहीं दे सकते, क्योंकि भगवान ने हमें हाथ पैर दान दिए हैं, उसका उसका उपयोग कर कर हम कुछ भी अपने उद्देश्य को प्राप्त कर सकते हैं। और अपने मन को कभी भी निराश नहीं करना चाहिए। हम मनुष्य हैं, मनुष्य कुछ भी कर सकता है, क्योंकि एक मनुष्य ही ऐसी जूनी है जिसे भगवान ने हाथ पैर दिए हैं ताकि उसे वो उनको उनका उपयोग कर कर अपने सारे काम सरल कर सके। आगे पैराग्राफ है, किस गौरव के तुम योग्य नहीं, तब कौन तुम्हें सुख भोग्य नहीं। जन हो तुम ही जगदीश्वर के, सब है जिसके अपने घर के, फिर दुर्लभ क्या उनके जन को, नर हो न निराश करो मन को। इस पैराग्राफ में भगवान क्या कह रहे हैं कि ऐसा कौन सा गौरव है जो तुम प्राप्त नहीं कर सकते, या फिर ऐसा कौन सा सामान है जो तुम प्राप्त नहीं कर सकते। वो कंपैरिजन कर रहे हैं कि तुम्हें हाथ पैर भगवान ने दिए हैं तो तुम कुछ करके दिखा क्यों नहीं सकते, तुम कौन सा गौरव है जो प्राप्त नहीं कर सकते। जन हो तुम ही जगदीश्वर के, कि तुम भी मेरे ही प्रभु के ही पुत्र हो, भगवान के ही पुत्र हो। तो सब ही सब है जिसके अपने घर के। अब अगर तुम भगवान के ही पुत्र हो तो सभी एक ही घर के हैं, तो एक ही घर के होने के फिर जैसे भगवान कुछ भी कर प्रयास करके कुछ भी प्राप्त कर सकता है, तो मनुष्य क्यों नहीं कुछ भी प्राप्त कर सकता प्रयास करके। फिर दुर्लभ क्या उनके तन को, नर हो न निराश करो मन को। फिर दुर्लभ, फिर मुश्किल क्या है उनके जन को, उनके पुत्र को मुश्किल क्या है जब वो एक ही घर के हैं, पुत्र भगवान के ही पुत्र हैं, तो क्या मुश्किल है। तो तो ये कविता थी मिथिलेश शरण गुप्त की, जिसने हमें इस कविता में बताया कि हम मनुष्य जो हैं वो कुछ भी कर सकते हैं अगर हम चाहे तो। भगवान ने हमें हाथ पैर दिए हैं ताकि हम अपने उद्देश्य को प्राप्त करने के लिए कुछ प्रयास कर सकें। हमें कभी भी अपने मन को निराश नहीं करना चाहिए। कितनी भी कठिनाइयाँ आए हमें उसका डटकर सामना करना चाहिए। तो ये हमारी पाठ नंबर तेरह, नर हो ना निराश करो मन को। तो आप सभी ने इस पाठ को ध्यान से पढ़ना है और समझना है। धन्यवाद बच्चों।